मैंने पिछले कल सरकार की तरफ से रेस्लर्स को नियोता दिया था बादचीत के लिए बहुत अच्छे बातावरण में सकारात्मक बादचीत बहुत संवेधन शीर मुद्दे पर हुई है और लगबग 6 गेंटे 40 बैटक में जिन मुद्दों पर चर्चा हुई उसमें जो आरोप लगाए गए हैं उन आरोपों की जांच पूरी करके 15 जून तक चारशीट दायर की जाए और रेस्लिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का चुनाव 30 जून तक किया जाए इंटर्नल कम्प्लेंट कमेटी रेस्लिंग फेडरेशन की बनाई जाए और उसकी अध्यक्ष्ता कोई महिला करे जब तक Wrestling Federation of India के चुनाव नहीं होते तब तक IUA की अड़ोग कमेटी पर दो कोचिस का नाम प्रस्तावित किया गया है तक टेक्निकल भी उसमें दिखते हैं बहुत आती इसलिए सुझाव दिये गये हैं कि दो कोचिस को उसके ओपर रखा जाए उस कमेटी में और जब Wrestling Federation of India के चुनाव हो वे एक अच्छी Federation के रूप में चले अच्छे पदादिकारी उसके चुनके आए उसके लिए खिलाडियों से राश्मारी हो निवर्तमान अध्यक्ष ब्रिजबोशन सिंग जिनकी तीन टर्म पूरी होई है वो और उनसे संबंदित लोग उसमें चुनकर ना आए इस तरह के उनकी मांग थी जो महिला खिलाडियों को या बाकी खिलाडियों अवश्यक्ता अनुजार सेक्योरिटी उनको मिले जिन खिलाडियों के या अखाडों के या अकेडमिस के या कोचिस के खिलाव मुकदमे हैं उन मुकदमों को वापिस लेने की मांग की है ताकि उस पर कोई कानून या पुलिस के कारवाई ना की जा सके और खिलाडियों ने कहा है कि वो चाते हैं कि पंदरा जून तक चारशीट दायर हो और वो भी अपना कोई भी इस पर परदर्शन या उनसे जुड़े हुए कोई भी संग्रतन ने उनकी समत्र के हैं वो भी कोई परदर्शन नहीं करेंगे और उन सब को भी इस बादशीत से अफगत कराएं